जयपुर की इस ऐतिहासिक धरती पर आयोजित अग्र सम्मेलन में यहाँ पर उपस्थित राजस्थान की धरती के कोने कोने से आए हुए वैश्य समाज के सभी साथियों का हृदय से आभार प्रकट करता हूँ। इस मंच पर उपस्थित हरियाणा विधानसभा के माननीय अध्यक्ष श्री ज्ञानचंद गुप्ता जी, राज्य मंत्री राजस्थान सरकार माननीय सुभाष गर्ग जी और इस कार्यक्रम के सूत्रधार राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिल भारतीय अग्रवाल सम्मेलन माननीय श्री गोपाल शरण गर्ग जी, अध्यक्ष व्यापार कल्याण बोर्ड सुरेश मोदी जी, सम्मानित हमारे देश के गौरव के रूप में जिन्होंने एक भजन ऐसा गाया कि पूरे देश और दुनिया में उनकी ख्याति हुई और आप सब उनको सुनने के लिए बेताब हैं, ऐसे हमारे भाई कन्हैया मित्तल जी, सम्मानित एस एस अग्रवाल जी, के के गुप्ता जी, प्रदेश अध्यक्ष पश्चिम राजस्थान दामोदर अग्रवाल जी, प्रदेश मंत्री पूर्वी राजस्थान गिरीश गर्ग जी, प्रदेश उपाध्यक्ष प्रदेश अध्यक्ष पूर्वी राजस्थान, उत्तर प्रदेश के पूर्व में चीफ सेक्रेटरी रहे दीपक सिंघल जी और इस कार्यक्रम के स्वागता अध्यक्ष बहुत ही जिम्मेदारी से जिन्होंने इस पूरे कार्यक्रम का संयोजन किया और पूरे राजस्थान के जनता और जयपुर की जनता सड़कों पर उमड़ करके जिनका प्यार पा रही है, ऐसे राजेंद्र केडिया जी का भी मैं बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मुख्य संयोजक आनंद गुप्ता जी, मैं आप सभी का, सामने बैठी हमारी बहनें और यहाँ पंडाल में जितने लोग भी यहाँ पर उपस्थित हैं, मीडिया के साथियों, हमारी बहनें यहाँ पर बड़ी संख्या में उपस्थित हैं, व्यापारी समाज के, व्यापार संगठन के, अग्रवाल समाज के गांव-गांव से आए हुए, कस्बों से आए हुए, बाजार से आए हुए, जो एयर कंडीशन और कूलर से नहीं निकलते हैं, किसी बेटी बेटे की शादी में, किसी रिश्तेदारों की शादी में भी जाना होता है तो भी जाने में विचार करते हैं, लेकिन आप इस सम्मेलन में उपस्थित हुए हैं जहां की होमकार से पूरे देश में एक मैसेज जाने वाला है। मैं आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपनी ओर से, अपनी सरकार की ओर से और सरकार के मुखिया योगी आदित्यनाथ जी की ओर से आप सबका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं।
मित्रों, हम सब का परम सौभाग्य है, हमारे देश की बागडोर एक परम तपस्वी आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के हाथों में सुरक्षित है। ऐसे अपने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की ओर से भी आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मैं आप सबसे ये चाहता हूं, जिनके हम अग्रज, जिनके हम जो हमारे पूर्वज हैं, जिनके लिए हम यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं, महाराजा अग्रसेन, भगवान महाराजा अग्रसेन जी के जयकारे के साथ हम शुरुआत करना चाहते हैं। हम सब लोग अच्छी तरह से जानते हैं, कहीं हम आसमान से नहीं टपके हैं, कहीं हम जमीन से नहीं उगे हैं, कहीं पेड़ से नहीं गिरे हैं। हमारे पूर्वज, हमारे अग्रज, अग्रोहा धाम, अगर हम बातचीत करने लगे, कोई पुराने से पुराने लोगों की बातचीत करने लगेंगे और अपना इतिहास उठा करके देखेंगे तो अग्रोहा धाम से ही हम लोग आए हैं, इसलिए हमें अग्रोहा धाम का जयकारा लगाना चाहिए। बोलो महाराजा भगवान श्री अग्रसेन जी की, कुलदेवी महालक्ष्मी जी की। आप सभी का स्वागत और अभिनंदन करते हुए आपके बीच में आया हूं। उत्तर प्रदेश के सरकार में तीसरी बार कैबिनेट मंत्री हूं और जीवन में, राजनीति में कोई भी दूर दूर तक वास्ता नहीं था। यहां हमारे तमाम वक्ताओं ने अभी समाज के लोगों को समाज के लोगों को आगे बढ़ने के लिए, समाज के लोगों को राजनीति में आगे आने के लिए जिस तरह से चर्चा की है, मैं समाज के लोगों से यही कहना चाहता हूं, आप मजबूती से आगे बढ़ने का काम करिए। आपको आगे बढ़ाने में ये समाज के लोग जो खड़े हैं कहीं पीछे नहीं हटेंगे, ये इस बात का भरोसा और इस बात का विश्वास दिलाते हैं। जहां लोग केवल अपने और अपने परिवार के बारे में सोचते हैं, वहां पर ये सम्मानित मंच देश के सभी अग्रवाल समाज के, अग्रज समाज के, वैश्य समाज के नेतागण इकट्ठे हुए हैं। केडिया साहब आपका स्वागत और अभिनंदन कर रहे हैं। निश्चित रूप से ये मैसेज देता है कि उनके मन में समाज के लोगों को आगे बढ़ाने का जज्बा है, समाज को आगे बढ़ाना चाहते हैं। आप सबका मित्रों जोड़ घटाना बहुत तेज है। आप गांव में दुकानों पर बैठते हैं, अपनी घर पे छोटी बड़ी जो दुकानों पर भी बैठते हैं, वहां पर भी अगर हमारा बेटा, चाहे वो आठवीं में पढ़ता हो, नौवीं में पढ़ता हो, दसवीं में पढ़ता हो, उससे पूछो नौ रुपए वाला नौ टो साबुन कितने का हुआ, तो बताता है इक्यासी रुपए दो। आठ वाला नौ टो बताता है बहत्तर रुपए दो। छह वाला आठ टो बताता है अड़तालीस रुपए दो। आपका कैलकुलेटर यहाँ दिमाग में फीड है, आपको कैलकुलेटर की जरूरत नहीं है, आपका गुणा भाग इतना तेज है। इसलिए मैं आपको बहुत कुछ नहीं कहना चाहता। हमारे तमाम भाइयों ने, तमाम वक्ताओं ने आपके बारे में कहा है। मैं समाज के लोगों से यही कहना चाहता हूँ, यहाँ पर यहाँ पर लाखों की संख्या में समाज इकट्ठा हुआ है।
मैं समाज के अभी दीपक सिंघल जी, हमारे विधानसभा अध्यक्ष जी, हमारे तमाम अग्रज, चाहे गोपाल शरण गर्ग जी, केडिया साहब, सभी लोग बैठे थे। मैंने कहा समाज के किसी भी बेटे को, किसी भी घर के परिवार के अगर कमाऊ व्यक्ति की डेथ हो जाती है, हम सब लोग यहाँ पर, हम सब लोग जो यहाँ पर इकट्ठे हैं, अगर हमने एक पोर्टल बना लिया, ऑनलाइन पोर्टल बना लिया, लाखों की संख्या में इकट्ठे हैं, अगर एक व्यक्ति पचास रुपए भी देगा तो पचास लाख रुपए उसके खाते में पहुंचेंगे, पचास लाख रुपए उसके खाते में पहुंचेंगे और वो आदमी फिर से खड़ा हो जाएगा, उस परिवार का पालन पोषण होगा, उस परिवार का पालन पोषण होगा। इसी तरह से हमने उत्तर प्रदेश में अपने जिले में, पहले अपने जिले में किया, फिर अपने मंडल में किया और मंडल में करने के बाद पूरे प्रदेश में इसको लागू करने का काम किया है। मैं आप सबसे भी यही कहना चाहता हूं, समाज के सभी साथियों को यही कहना चाहता हूं। अभी मुझे बोले कि भाई आप राजस्थान के भी मंच में आते हैं, मध्य प्रदेश के भी मंच में आते हैं, तो मैं यही कहता हूं अपने समाज के लोगों से, समाज के लोगों से यही कहता हूं, हम सब लोग व्यापार में जुड़े रहते हैं, व्यापारिक कामकाज में बिजी रहते हैं, अपने धंधे पानी को करते रहते हैं और कुछ दिन के बाद जब धंधे पानी में, नौकरी में बहुत व्यस्त होने के बाद बच्चे कहते हैं नहीं चलो वैष्णो देवी घूमने चलना है, चलो शिमला घूमने चलना है, चलो कश्मीर घूमने चलना है। इस तरह की जब बातें करते हैं और हम घूमने जाते हैं, वहाँ पर कितनी अच्छी व्यवस्था होती है, इतनी अच्छी व्यवस्था होती है कि अच्छा गेस्ट हाउस, अच्छा होटल होता है। हम बाथरूम से नहाने के बाद निकलते हैं, एक बटन दबाते हैं तो तुरंत बाथरूम गीला है तो सूखा हो जाता है और सूखी तौलिया लग जाती है, सूखी तौलिया लग जाती है। एक हफ्ता आठ दिन घूमने के बाद मन होता है कि फिर हम अपने समाज, अपने घर में चले, वहाँ थोड़ी टूटही खटिया होगी चलेगा, बाथरूम थोड़ा गीला होगा चलेगा। एक हफ्ता दस दिन घूमने के बाद अपने घर की याद आती है। उसी तरह से जब भी समाज का कोई कार्यक्रम होता है, मुझे लगता है मेरे समाज ने बुलाया है, समाज में पहुंच करके समाज का उत्साहवर्धन करने का काम करें। मैं आप सबको इस बात का भरोसा और विश्वास दिलाता हूं, समाज के लोगों को विश्वास दिलाता हूं कि भगवान न करे कभी कोई आफत विपत आपके ऊपर आए, भगवान न करे कभी कोई परेशानी आपके ऊपर आए। परेशानी के समय में भी याद करेंगे तो आपको पीछे ढकेल कर आपकी परेशानी अपने ऊपर लेकर के आपकी मदद करने का काम करेंगे। इस बात का आपको भरोसा और विश्वास दिलाना चाहते हैं। मैं समाज के सभी साथियों को ये कहना चाहता हूं, पहले हमारे समाज में जागरूकता नहीं थी, हमारे समाज के लोग इस तरह के पॉलिटिकल प्रोग्राम में इकट्ठे नहीं होते थे। दुकान पर बैठे बैठे निन्यानवे है तो सौ कैसे हो जाए, हजार है तो सोलह सौ कैसे हो जाए, इसी में लगे रहते थे। लेकिन धन्यवाद देना चाहता हूं आज इस कार्यक्रम के आयोजकों को, केडिया जी को, गोपाल शरण गर्ग जी को इतना बड़ा सम्मेलन आपने किया है कि आज पूरे देश में इसकी चर्चा हो रही है। इसके लिए आए हुए एक एक सभी कार्यकर्ताओं का, एक एक साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं, बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूं। पुनः आप सबके बीच में फिर से जब भी आगे आने का मौका मिलेगा, आप सब व्यापारी व्यापार संगठन के लोग हैं, आप जानिए अभी टिकट मांगने की बात हो रही थी, तमाम पार्टियों से टिकट मांगने की, आरक्षण मांगने की, या संगठन में जिम्मेदारी मांगने की, या फिर व्यापारी कल्याण बोर्ड के अध्यक्ष या व्यापारी कल्याण बोर्ड बनाने की, तो मैं समाज के लोगों से यही कहना चाहता हूं, आपका ये जुटान आज साबित करता है, सरकारों को भी सोचने पर मजबूर करेगा और पार्टियों को भी सोचने पर मजबूर करेगा कि समाज इकट्ठा हुआ है, इनकी मांगे पूरी की जाए। जैसे पूंजी, समाज एक पूंजी की तरह होता है। अगर हम बैंक में लोन लेने के लिए जाते हैं, बैंक में लोन लेने के लिए जाएंगे और कहेंगे हमको लोन दे दो, हमारे पास पैसा नहीं, हम बहुत गरीब है, तो बैंक लोन नहीं देता। जब समाज इकट्ठा होता है तो समाज अपनी पूंजी है, और आपने पूंजी इकट्ठा करके दिखाया है। आज आपको सभी लोग देख रहे हैं और आपकी सारी मांगे पूरी होगी। पुनः आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद करते हुए, बहुत बहुत आभार प्रकट करते हुए आप सबके बीच से विदा लेता हूं। पुनः आप सबके बीच में आप सबको इस आयोजक आयोजन के लिए, इस कार्यक्रम में लगे सभी साथियों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं, बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की, भारत माता की।
एक बार।